Egg curry एक ऐसा recipe है मैक्सिमम लोगों को बहुत ही पसंद आते हैं और बन जाए बहुत ही कम मसाले से और टेस्ट आए होटल जैसा तो मज़ा ही आ जाते हैं। तो आज हम लोग बनाएंगे होटल स्टाइल egg curry. तो hello everyone, welcome to Love Kitchen. तो egg curry बनाने के लिए तो सबसे पहले हमें Egg उबाल लेना है। तो मैंने यहाँ पे छः अंडा लिया है, इसे सबसे पहले बॉयल कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं बिठा दे रही हूँ बॉयल के लिए। तो यहाँ पे देखिए बॉयल करना हो चुके हैं। अब इसे हम ऑफ करके छिलके शुरू करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बिठा दिया है एक कढ़ाई, इसमें डालूंगी सरसों का तेल, कोई भी तेल आप डाल सकते हो। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, टू पिंच तक मैंने नमक डाला है। मैरिनेट करके नहीं डाल दे रहे हैं, इसीलिए नमक पहले डालने से कढ़ाई में चिपक नहीं जाते हैं अंडा। वैसे भी तेल अच्छे से हीट हो तो चिपकता नहीं है। इसमें अब टू पिंच तक मैंने हल्दी पाउडर डाला है, टू पिंच तक रेड चिली पाउडर। अब डालते ही अच्छी तरीके से फ्राई करेंगे जब तक ऊपर का कलर एकदम चेंज ना हो जाए। अब एकदम अच्छी तरीके से कलर चेंज हो गए हैं। मैं इतना ही फ्राई करके अभी निकाल ले रही हूँ एक प्लेट में। अब इसी तेल के अंदर मैं डाल दूँगी फिर से थोड़ा सा तेल। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा और डाला है। अब इसमें दो तेज़पत्ती और दो सूखा मिर्चा तोड़ के डाला, हाफ टी स्पून जीरा मैंने डाला है। अब जीरा हल्का से जैसे ब्राउन कलर आ जाए, अब इसमें डाल देंगे दो छोटी इलायची, दो तीन लौंग और थोड़ा सा दालचीनी का टुकड़ा। अब साथ ही में मैं प्याज डाल दे रही हूँ और यहाँ पे मैंने बड़े साइज का दो प्याज लिया है और एकदम रफली चॉप करके डाला है। अब फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम में रखते हुए। प्याज जब फ्राई हो के गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब हमें डाल देना है टमाटो। तो यहाँ पे मैंने बड़े साइज दो टमाटो रफली चॉप करके डाला है, जिससे कि टमाटो जो बहुत जल्दी से पक जाए और गल जाए। इसके लिए मैंने नमक डाला है स्वाद अनुसार। अब साथ में यहाँ पे मैं अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दे रही हूँ, बड़े चम्मच का एक चम्मच। मिक्स्ड करते हुए भूनेंगे, इससे क्या होगा अदरक भी भून जाएंगे और साथ में टमाटर भी पक जाएंगे। तो टमाटर यहाँ पे गल जाने के बाद अब मैंने आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर मैंने डाला है। अब इस तरीके से मिक्स्ड करेंगे। टमाटर को एकदम हमें प्यूरी जैसे बना लेना है। इसके लिए मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है, लगभग छोटे कप का एक कप पानी है। अब इसमें डाल दे रही हूँ मैं कटी हुई हरा मिर्चा, वन टेबल स्पून जीरा पाउडर, हाफ टेबल स्पून डालेंगे इसमें धनिया पाउडर।
masala भूनते भूनते एकदम कलर चेंज हो चुके हैं, तेल ऊपर आ चुके हैं, मतलब masala अच्छी तरीके से भुनना हो गए हैं। अब इस टाइम हम डालेंगे फ्राई किया हुआ अंडा। अब डालने के बाद मसाले के साथ एकदम हल्के हाथों से मिक्स कर लेना है और एक मिनट तक अंडा के साथ ही भून लेना है। और अंडा खाने का मज़ा तो इसी तरीके से आता है, AndaMasala. लेकिन जहाँ बात आते हैं पूरा फैमिली के खाने का, तो थोड़ा सा gravy हमें चाहिए होते हैं। तो यहाँ पे अब इस टाइम मैं पानी डाल दे रही हूँ और मैंने एक गिलास तक पानी डाला है इसमें। अब फुल फ्लेम में रखते हुए कुक करेंगे। ज़्यादा से ज़्यादा तीन मिनट तक लगेंगे, इससे ज़्यादा नहीं लगेंगे। तो gravy हमें इतना ही रखना है। तो अभी मैं स्लो कर दूंगी फ्लेम को और एक बार चला लिया है। अब इसमें डालेंगे थोड़ा सा फ्रेश धनिया, जिससे कि इसका टेस्ट बहुत बढ़ जाएंगे। बस एक बार चला लेंगे और बस थर्टी सेकेंड के लिए कुक करेंगे और ऑफ़ कर देंगे। तो लीजिए एकदम कंप्लीट है, मैंने ऑफ़ कर दिया है। अब गर्मा गर्म Egg Curry सर्व कर देते हैं। तो देखिए masala वही है जो हम सबके घर में हमेशा ही रहते हैं, लेकिन टेस्ट बहुत ही है। तो फ्रेंड्स आज का Egg Curry का recipe आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइए। और Love Kitchen को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लीजिए, ताकि आप टेस्टी टेस्टी रेसिपीज़ देख सके आगे भी। और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि नया नया जितना भी रेसिपीज़ का अपडेट मैं दूँ तो वो जाए सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास।
तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली recipe लेके। Tata, bye bye, take care.